दोस्तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ Instagram की जो Reels वीडियो होती है वो Full HD quality में क्यूं नहीं चलती है कभी-कभी ऐसा होता है कि Full HD quality में चलती है Reels के अंदर और कभी-कभी ऐसा होता है कि वो Full HD quality में नहीं किया गया है और कुछ लोगों का message ऐसा भी मुझे देखने को मिलता है कि जब हम अपनी वीडियो को shoot करते हैं, export करते हैं, edit करते हैं, full HD में export करते हैं, उसके बाद में upload करते हैं और हमारी जो वीडियो है, जब हम उसको watch करते हैं, अपनी family member के phone में, या फिर अपने friend के phone में, तो वो जो वीडियो होती है, उसकी quality होती है, वो decrease हुई भी हमें वहाँ पर मिलती है, उसकी quality अच्छे क्यों नहीं आती है, जबकि हमने उसको full HD quality में upload किया है तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपके इन सभी सवालों के जवाब देने वाला हूँ, और मैं आपको बताऊंगा के कभी-कभी HD में क्यों चलती है, और कभी-कभी उसकी quality कम क्यों आती है, ये सारी चीज़ों पर हम इस वीडियो के अंदर बात करेंगे, इस वीडियो को देखने के बाद में आपकी सब कुछ समझ में आ जाएगा, वीडियो बहुत इंटरस्टिंग होने वाली ये वीडियो को बीना इसकीप के आपको लाज तक का देखना है, वीडियो स्टार्ट करने से पहले अपने भाई का नाम जालने जे मैंने नामे शाहिद और आप द हो जाती है, ऐसा क्यों होता है, मैं आपको बता देता हूँ, जैसे हम अपने इस्टाग्राम को आपन करते हैं, मौर्निंग के वक्त, और रिल्स के आप्शन में जाकर के वीडियो को बाच करते हैं, तो वहाँ पर हमें सारी की सारी वीडियो फूल एच्डी क्वालिटी में देखने को मिलती है, ऐसा क्यों होता है, ऐसा इसलिए होता है, क्योंकि कुछ टाइम इंटरनेट जो चलता है, हमारा फुल हाई स्पीड के साथ चलता है, क्योंकि मौर्निंग में इतना इंटरनेट यूज नहीं करते हैं लोग, तो हमारी जो इंटरनेट की स्पीड होती है, वो बहुत तेज आती है और जिस वज़ाए से जो Reels की वीडियो है वो सारी की सारी हमें HD में शो होती है HD में दिखती है और जो हमारी वीडियो होती है वो भी HD में ही चलती है लेकिन जैसे ही दिन निकलता जाता है और 12 बज़े के बाद में या फिर शाम को 4 बज़े सभी लोग अपने इंटरनेट को यूज़ करते हैं तो वहाँ पर होता क्या है कि हमारा जो इंटरनेट है वो कम चलता है और जिस कारण से हमें Reels की वीडियो होती है उनकी quality decrease हुई भी मिलती है हमें वो साफ वहाँ पर चलती हुई नहीं दिखती है तो यह होता इसलिए है क्योंकि हमारे जो इंटरनेट है उसके अंदर problem है यह सिर्फ इंटरनेट की problem है ना कि हमारी वीडियो की quality की problem है आपकी जो वीडियो आपने upload की है वो भी HD में upload हुई है और जिनकी तुम वीडियो देख रहे हो वो भी HD में upload हुई है लेकिन आपको वो quality best क्यों नहीं दिख रही है HD quality में क्यों नहीं दिख रही है वो इसलिए नहीं दिख रही है क्योंकि आपका जो internet connection है वो सही नहीं चल रहा है उसकी जो speed है वो सही नहीं आ रही है और यह ज़्यादतर जो हो रहा है वो geo company का जो sim है उसी की साथ में हो रहा है अगर आप इसको idea जो फिर atl में use करते हो या फिर wifi से use करते हो तो वहाँ पर आपको ये problem देखने को नहीं मिलेगी ये सिर्फ जो problem है वो internet की है ना कि आपकी video की या फिर जो है आपने उसको जो export किया जिस application से किया उसकी किसी भी चीज़ की कोई problem नहीं है आपकी video full HD quality में upload हुआ है आपको इस चीज़ में tension लेनी की ज़रूरत नहीं है ये सिर्फ problem जो है वो internet की है और जायतर geo connection की यानि के geo का जो हमारा sim है उसकी geo का जो sim है फिलाल इसका जो internet है वो अच्छा नहीं चल रहा है बेकार internet चल रहा है और जिस विया से हम जिसकी भी video को देखते हैं रेल्स की video को वहाँ पर हमें उसको quality कम देखने को मिलते है और हम यह सोचते हैं कि हमारी वीडियो है वो सही साफ क्यों नहीं चल रही है जबकि हमने इसको hd में upload किया है यह सिर्फ internet की problem है और किसी चीज़ की problem नहीं है आई hope कि आप समझ गए होंगे कि यह जो आपकी video चलती है यह साफ क्यों नहीं चलती है तो अगर आप geo का sim यूज़ करते हो तो आप item ले लिजे आईडे ले लिजे या फिर कुछ दूसरा ले लिजे एक वी आई का sim है वो बहुत अच्छा चल रहा है आप वो भी ले सकते हो तो गाईस यह सिर्फ geo में जारेतर problem आती है internet की problem में और कोई problem नहीं है आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगए गर आपको पसंद आए तो इसको लाइक करें शेयर करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूने हो तो मिलता है आपसे अगली वीडियो में